वो ये है कि Germany में Germany में जो सबसे बड़ी जो आ, क्या कहेंगे मॉस्क है, मस्जिद है, वहां पर अब अलाउ कर दिया है कि आप Loudspeaker लगाओ वहां पर और अजान दे दें। ये Germany की बात हो रही है। सो so, जैसा कि आप लोग जानते हैं तो दुनिया भर में I think जहां तक I am not wrong, I hope I am not wrong कि पता नहीं शायद Germany में सबसे ज्यादा मुसलमान है यूरोप में, compare to the whole Europe. I think Germany में सबसे ज्यादा मुसलमान है। और किसी ने प्रेडिक्ट भी यही किया था कि Germany 2050 तक जो है ना मेजोरिटी मुसलमान कंट्री I mean बन जाएगा। तो आ, या और फ्रांस उसके पीछे पीछे ही है, मगर फ्रांस ने थोड़े बहुत जो है अब स्टेप्स लेने शुरू कर दिए हैं। Germany में भी लोगों को वापस भेजा जा रहा है जो रेफ्यूजीज वगैरह आए थे, um, मगर this I find is a step backward. Cologne mosque funded by Turkish Diyanet, France में, फ्रांस में भी हैं, फ्रांस में भी हैं। तो एक एक करके, एक एक करके गिरेंगे ये, जैसे वो नहीं चेस गेम, ये चेस गेम चल रही है गाइस। The thing is, और I don't know कि I don't know कि वेस्ट में जो पॉलिटिशियंस हैं वो इतने चूतिया हैं या उन्होंने अपना जमीर बेच दिया है। I don't think कि वो इतने चूतिया हैं, मगर मुझे ऐसा लग रहा है कि money, money, it's all about money. पैसा क्या क्या आपको खरीद के दे सकता है। तो लोग अपने ही मुल्क को बेच देते हैं, ट्रेटर्स जिसे कहते हैं ना, जो ट्रेटर्स होते हैं वो अपने ही मुल्कों को बेच रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता करके अपने ही मुल्कों को गिराने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक एक करके गिरेंगे ये। यूरोप तो आप देख ही रहे हो, ये होगा Germany, फ्रांस, और आहिस्ता आहिस्ता करके अगर इन लोगों ने अभी कोई स्टैंड नहीं लिया, it will take over, it will, it might take over, मगर बिफोर जो टेक ओवर होगा, क्योंकि इन लोगों ने कोशिश तो करनी है ना, इन्होंने ऐसी जाने तो नहीं देना ना। इस्लाम का मकसद ये है, अगर आप लोग सब नहीं जानते हो, और यही मेरी समझ में नहीं आता कि इतने सारे लोग वेस्टर्न कंट्रीज में हैं, इस्लाम का मकसद क्या है? मुसलमानों का मकसद नहीं कह रही हूं मैं, कह रही हूं इस्लाम का मकसद क्या है। इस्लाम में क्या लिखा हुआ है? इस्लाम में ये लिखा हुआ है कि इस्लाम को पूरी दुनिया में फैलाना है। इस्लाम पूरी दुनिया में फैलेगा तब पता नहीं कोई आएगा, इसी तरह से कुछ है, राइट? सो जब आपको ये खुद ही बता रहे हैं, when they are telling you कि उनका मकसद ये है कि पूरी दुनिया में इस्लाम को फैलाना है, पूरी दुनिया में शरीयत फैलानी है, I rest my case. तो आप फिर किस तरीके से इनको चलो आने देते हो तो आने देते हो, I understand, मगर फिर अपने सर पे बिठाने के लिए क्यों करते हो? Like why are you putting them on your on their head? आपके इस्लामिक ममालिक में कौन से वहां पे वो चर्च बेल्स बज रही हैं या मंदिरों में जो भजन बज रहे होते हैं वो लाउड स्पीकर्स में अलाउ करते हैं। मंदिर बन रहा था अभी इस्लामाबाद में, उसको तोड़ दिया था। तो आप अपने मुल्क में तो बिल्कुल कुछ नहीं देते हो, मगर आप कोशिश कर रहे हो दूसरी यूरोपियन कंट्रीज में जाकर टेक ओवर करने की, और ये लोग यानी करने दे रहे हैं, गोरे करने भी दे रहे हैं। ये वो अगेन जो लेफ्ट जो है वो इतना उस चीज में प्लीजिंग में, और अपनी गांड खुद ही मारेंगे ये लोग, that's all, अपनी गांड खुद ही मारेंगे। अब लास्ट ईयर canada में अलाउ किया था इनको कोरोना के उसकी वजह से कि हाय इन लोगों को आ, हम मस्जिद जा नहीं सकते हैं, मगर हम मस्जिदों के करीब फील करना चाहते हैं, तो इस वजह से हम अपने मुसलमानों के लिए अजान दिलवाना चाहते हैं ताकि वो लोग अपने घरों में अजान को सुने, क्योंकि आजकल तो आप अजान सुन ही नहीं सकते ना, वरना तो यानी यूट्यूब पे आप अजान नहीं सुन सकते। मैं जानती हूँ लोगों को जिनकी अलार्म जो है, घड़ियां जो हैं उस पे हमारी घड़ियों में टिंग डोंग टिंग डोंग होते हैं ना, उनकी घड़ियों में अजान चलती है हर टाइम की, सात टाइम की है, जो भी है, I don't know, every hour, हाँ हर घंटे जैसे our complete होता है ना तो अजान चलती है। तो जिनको सुनना है वो ये भी तो कर सकते हैं ना। जरूरी है कि आप ऐसे मुल्क में आकर जहां पर लोगों को नहीं पसंद है, यानी it's not only about कि आप अजान दे रहे हो, it's about being courteous and noise pollution जो होती है। मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, जहां मैं रहती हूँ यहाँ पर बहुत सन्नाटा होता है, तो आप जरा सा भी अगर लॉन मोर चलाओगे, म्यूजिक चलाओगे तो आवाज गूंजती है, राइट, आवाज गूंजती है। और हम लोग सब सब ये जो पूरी कम्युनिटी है, सब हम मेंटेन करते हैं कि किसी को डिस्टरबेंस ना हो। हमें क्या पता कोई दिन में सो रहा है, कोई रात में सो रहा है, कोई बीमार है, कोई कुछ है, एक दूसरे का ख्याल रखते हैं, राइट। यहाँ पर अभी किसी की बर्थडे होने वाली थी और वो बंदी या बंदा जो है नाइनटीन का होने वाला था, तो उसने हमारे कम्युनिटी पेज पे फेसबुक पर लिखा कि भाई इस दिन ये पार्टी हो रही होगी, तो अगर हम थोड़ा सा लेट जागेंगे तो थोड़ी बहुत नॉइज होगी। ये इतनी कंसिडरेट चीज है करने के लिए ताकि किसी को तकलीफ ना हो कम्युनिटी में। तो मैं जो तो यहाँ पर कह रहे हैं, नहीं हम तो अजाने देंगे, आपको तकलीफ हो या ना हो, हमें क्या इससे, हमें तो आवाज आनी चाहिए बस, you know. और मैं जब यहाँ मूव हुई हूँ, यहाँ सारे गोरे ज्यादातर रहते हैं, मैं बता चुकी हूँ, ज्यादातर गोरे हैं यहाँ पर। गलती से मैंने एक दफा रॉन्ग टर्न ले लिया, तो I was in a building, मैं देख रही थी तो मैं समझी कोई चर्च वगैरह है या कोई और चर्च लग रहा था मुझको, मगर वो चर्च नहीं था, वो मॉस्क थी। मॉस्क यानी I haven't seen many, मैंने यहाँ पे इतने मुसलमानों को नहीं देखा, मगर मॉस्क पहले बनी हुई थी वहां पर। सो ये इसी तरह से होता है, आहिस्ता आहिस्ता करके वो इसी तरह से टेक ओवर करते हैं। Next thing you know, अरे हमको अब शरिया लॉ चाहिए, आप दूसरा टर्की बना देंगे। You will have some rights, मगर then you won't have anything. What made you so bold in life? I don't know, experiences, life, life, that's it. So uh, ये थी um, ये बात कि Germany में जो है अब अजानें शुरू हो जाएंगी, तो देखते हैं क्या होता है आगे। आ, लोग इस पे कुछ बोलेंगे या लोग इस पे क्रिटिसाइज करेंगे। इसका मैंने रिएक्शन तो मैंने नहीं देखा कि क्या आया है, मगर बेचारे गोरे भी क्या करें, गोरे भी बोलते हैं मगर कोई उनकी सुनता ही नहीं, गवर्नमेंट सुन ही नहीं रही है। अब हो ये रहा है मगर क्योंकि इस वजह से, क्योंकि इतना आप लेफ्ट पे चले गए हो तो अब लोग जो है ना राइट को ज्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। अब फिर फार राइट चले जाओगे तो फिर वो बिल्कुल ही, वो भी एक्सट्रीम है, वो भी सही नहीं है, राइट। मगर आप देखो ये पेंडुलम है ना, इसको यूं स्विंग करोगे, राइट, एक पेंडुलम होता है, उसको अगर आप स्विंग करोगे स्विंग करोगे तो वो स्विंग होता रहेगा, फिर जाके बीच में आएगा। तो अभी ये लेफ्ट की तरफ गया हुआ है, पता नहीं ये लेफ्ट है मेरा या राइट है, मेरा लेफ्ट है, आपका पता नहीं क्या होगा। So no, this is left. So pendulum जब लेफ्ट पे चला गया है तो अभी वो पहले यूं स्विंग करेगा, ठीक है ना, फिर जाके बीच में आएगा वो। It's not going to just go like this and stop, no, it will swing all the way to the right and that is not good at all. पूरा राइट विंग भी नहीं चाहिए हमको, क्योंकि पूरे राइट विंग से फिर भी आप देख रहे हो कि चंद मुल्क ममालिक हैं जिनका क्या हाल हो रहा है। Um, Hindu temples are expanding their business. I am sure they're all expanding. आप यहाँ पे चर्चेस को देख लो तो यहाँ के जो प्रीस्ट हैं, ओ my God, उनकी देखो इनकम कितनी आती है, कितने पैसे बनाते हैं यहाँ पर। चर्चेज यहाँ पे भी बड़े पैसे बना रहे होते हैं, टेम्पल्स ही बनाते हैं। यहाँ इन लोगों ने ब्रैम्पटन में एक टेम्पल बनवाया है, ब्रैम्पटन में। Thank you Kiran Pal ji so much, जकास stream, thank you. यहाँ पर ब्रैम्पटन में इन लोगों ने एक टेम्पल बनाया जिसके पत्थर सारी चीजें इंडिया से आई हैं और वो बिल्कुल ताजमहल की तरह लगता है, सो ब्यूटीफुल। तो मुझे आप ये बात बताइए कि कितना पैसा लगा होगा ना इस चीज पे, कितना पैसा लगा होगा। और हमारी गवर्नमेंट्स, हमारे लोग जो है ना, मैं देखती हूँ कि चूतिया पे पे पैसा लगाते हैं, यानी हमारे टैक्स डॉलर्स जिसके लिए हम अपनी गांड मरवाएंगे पूरी लाइफ, उसको ऐसी चूतिया पे चीजों पे लगाएंगे कि यानी गांड में आग लग जाती है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ कि पिछले साल है, उससे पहले की है, मेरे ख्याल से दो तीन साल पहले की बात है। यहाँ की जो प्रीमियर है ना, ओंटारियो में जो थी प्रीमियर, उसने एक जायंट बत्तख, रबर की बत्तख, उस पर पता नहीं कितना पैसा टैक्स डॉलर्स लगवाया। इतनी बड़ी बत्तख के पास जाकर तस्वीर खिंचवाओ। मेरी तो समझ में नहीं आता कि इन लोगों को गवर्नमेंट में डालता कौन है। इतने पैसे तुम अपनी एजुकेशन, तुम्हारे हॉस्पिटल्स जो हैं उनमें लगा दो ना, बहन चोद, एक इतनी बड़ी बत्तख।
Pakistan में मुझे याद है जब लास्ट टाइम मैं गई थी तो Pakistan में उन लोगों ने कहा था कि दुनिया का आठवां अजूबा, आठवां था या नवां अजूबा, क्योंकि आठ अजूबे तो वैसे ही है ना, राइट? तो दुनिया का आठवां अजूबा Guinness world book of record में आया है, सफारी पार्क में आया है, आके देखिए, सफारी पार्क में ही आया है, आपने आके देखना है, बड़ा अजूबा है। मैंने कहा मैं भी देखूं यार क्या चीज है, तस्वीर देखो तो क्या बनाया है उन्होंने। I can't even tell you what एक कांटा, एक चमचा, एक फोर्क। मैंने कहा इससे और घटिया चीज Pakistan ने बना ही नहीं सकनी थी। और कितना बस लंबा सा स्टैचू बनाया हुआ था और उसको देखने सब जा रहे थे, क्योंकि कभी किसी ने कांटा चमचा फोर्क तो देखा ही नहीं था। यानी तुम लोग कुछ डिजाइन करना है दिखाने के लिए लोगों को, कुछ बड़ा काम करना है तो कुछ बड़ा चीज बना लो। यानी मैं कहती हूँ कि ये जो मंदिर यहाँ बनाया है एटलीस्ट उसको आप देखो तो ताजमहल की तरह लगता है, I can see, ठीक है ना उस पे। मगर एक रबड़ की डक, इतनी बड़ी रबड़ डक, और चूतिया लोग पहुंचे भी वहां पे तस्वीर खिंचाने। <laughs> अपने यानी इतना पैसा खर्च करके डाउनटाउन करके वहां पे आप जाओगे, एक रबड़ डक खरीदो, उसको यहाँ रखो, आप जाके पीछे खड़े हो, ऐसे ही लगेगा आप इतनी बड़ी डक के साथ तस्वीर खींच रहे हो। कैमरा ट्रिक्स, पैसे बचाओ। सो इट्स जस्ट स्टूपिड कि हमारी जो गवर्नमेंट्स हैं कभी कभार चूतिए पे इतना पैसा बर्बाद करते हैं। यानी I understand कि आपने टूरिज्म बढ़ाना है, मगर भाई लाइक किसी अच्छी चीज पे टूरिज्म बढ़ा लो, कोई खूबसूरत चीज बना लो। सो, uh, या सो हमारी गवर्नमेंट्स जो है ना उनका कुछ नहीं हो सकता। और हम तो <laughs> हमारा तो पता नहीं यूनिवर्स ही हाफिज है अब, क्योंकि हमारे तो चुतड़ प्राइम मिनिस्टर है उसको फिर से दोबारा से लोगों ने पिक कर लिया। आई मुझे पता है, मुझे ऐसा लगता है, अब मुझे आप लोग कंस्पिरेसी थेरिस्ट बोलो या जो भी बोलो, मगर मेरे को लगता है कि भैया यहाँ पे भी इलेक्शंस जो है ना वो धांधली चल रही, यहाँ पे चल रहा है कुछ ना कुछ। ऐसा हो नहीं सकता कि वो चूतिया दोबारा दोबारा जीते, ये ये हो ही नहीं सकता कि यहाँ पर ये लोग कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर कर रहे हैं। There has to be something.